प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, इश, आदी, नाम, एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए, अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पाल जी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के, पवित्र शास्त्रों के आधार पर इस मालक के सरन में आ जाएंगे, इस दास के वाज़म से उप्लेस प्राफ्ट कर लेंगे, वो विसेश पुन करमी प्राणी, और अब भी जो रह जाएंगे, वो मनुस जीवन पाकर भी अपना जीवन में वर्थ कर कर जाएंगे, मानुस जनम दुरलब है ये मिलैन बारं बारे, जैसे तर्वर से पत्ता तूट गिरे, वो बहुर ना लगता डारे, मानुस जनम पाये कर जो नहीं रटें हरी नामे, जैसे कुआ जल्ब ना फिर बनवाया किस काम, अब मनुस जीवन पाक है जो सत्षादना नहीं करते, वो तो ऐसे हैं जैसे वेल विद आउट वाटर, यानि जल्रहित कूप, कितना अच्छा सुंदर कुआ बना हो और उसमें जल्ब है नहीं, तो नाम बेस्ट कुआ है पर उस गुण कुए के कुणा, ऐसे ही जो मनुस जीवन पर आप्ट करके जो सत्षादना नहीं कर रहे, वो भले ही मनुस कहलाते हैं पर उसमें गुण मनुस के नहीं हैं, तो परमेश्वर कहते हैं संजा है तो सर दरपाओं, और बहुर नहीं रहे है सादा, बो सत्षाद गुर्दे, यी जै, परम पिता परमातुना, पूर्ण ब्रम, सारी सिर्ष्टी के रचनार कुल मालिक, कबीर देव, कबीर साहब जी के असीम करपा से, आज हमें ये यथारत ग्यान प्राप्त हुआ है, हमें ये मालूम हुआ हम कौन हैं, कहां से आए हैं, हम इस गंदे लोग में कैसे फस गए हैं, अब हम यहां से कैसे छूट सकते हैं, हमारा मूल ठेकाना, मूल सथान कहां पर है, अब हमें ये भी पता चल रहा है, कि हम कोई भी प्राणी, चाहे कितना ही वर्द है, कितना ही रोगी है, कोडी है, कितना ही मानसिक प्रेसान है, कितना ही उसको गाटा होता है, कोई भी विक्ती मृत्व नहीं चाहता, और ये पता होते हुए कि मृत्व डैफिनिट है, और फिर भी हम बिल्कुल मरना नहीं चाहते, कितने वर्द हो जामा, कितना ही हम दुखी हो जाए, और ये बात बिल्कुल जायज़ भी है, वह क्यों तो सारा जीवन हम लगे रहते हैं, अपने परिवार पॉसन के लिए, अपना एक रहन बसेरा बनाने के लिए, और वो पूरा नहीं हो पाता इतने मर्टू होने की बारी आ जाती है यो क्या सांग हो गया क्या व्रस्था होई एक विशेश विचारनी विशे है कि इनसान सारा जीवन अपने प्रिवार पोसन में एक मकान बनाने और तो था कुछ आदोनिक स्वीध हैं प्राप्ट करने में सारा जीवन लगा जेता है बच्चों की साधी विखा करके नियो सोचे है कि अब मुझे कुछ राहत मिलेगी इतने बुड़ा पादस्तक दे जेता आकर के लिए मैं भी आ गया गोज़े त्यार कदे आँख बनवानी किता जाड़ पड़वानी किता शर्मा दर्द किता कड़ दूख है कमर मदर्द ऐसी बिरानमाटी वो इस जीव की अब हमारे को दूर से दिखाई देने लगया क्योंकि हमारा अग्यान रूपी मोतिया बिंद का उपरेशन कर दिया प्रमात्मा ने हमारे को आज वो वर दवस्था खड़ी दिखाई देती है इसका विकलब क्या है कि प्रमात्मा के चरणों में लगया रहने से सच्ची शर्दा से भगती करने से वो दुख में समय हमारा आसानी से वितीत हो जागा प्रमात्मा का सहयोग हमारे साथ रहेगा तो हमें बहुत हलका बनेगा वो दुख और जो प्रमात्मा की भगती नहीं करते हैं और अच्छी पोस्ट से रिटायर होते हैं और अच्छे उनको डिपोजिट जमा पैसा उनका मिलता है और बच्चे उसी से में फिप्टी फिप्टी कर लेते हैं दो हैं दाद आदा कर लेंगे और पिता जी के पास केवल पैंशन रह जाएगी और फिर पैंशन के चक्र में एकत्रीस तारिक ने पिता जी को पूछेंगे कब लाओगे पैंशन एक भगत बता रहा था कि मेरा मित्र रिटार हो रहा और बैंक के सामने मिल गया और साथ में उसकी पूत्र वदू जितनी पैंशन मिल ली थी पांचार जारत हुआ सारी उस पूत्र वदू ने ले ली उसका सामने और उस बुड देता हैं इस रुपिय देगी रिक्ष्या के अगले दादा तु बैठके घरने चाल मैं बजार मत समान ले आओंगी तो कहने लगी मैंने पूछा भी आप किस लिए आई हो पैंसलें तब उड़ाया वो कहने लगी इसने दिखता को ने गिंदे नाव में गेल लाइका गिंद वालियू वाजाली जब उन्यों कहा है बुड़ारा गिंदे तु मना खूब आओंए है इसका नोस सका है कि दे बुड़ा के मेरा आख जा दो रहा है दस रुपिय रिक्षा के दे राखें बाकी सारे लेगी कहने का भाव यह पुन्यात्मों एक अच्छी पोस्ट से रिटार होया था एक बुड़ा कि वह मारा सेव बना था फिरो पता नहीं क्या उक्चुग लागी दिल्ली का रहने वाला सब ऐसे चर्चा चल रही थी कहने लगे कि ऐसे बनता है बुड़ाप्य में तो कहता है जब पैसे भी ले लें कोई बात नहीं नाले टॉर्चर भी कर दें यानि पैसे ले लें कोई बात नहीं वो भी दुख निमट जा नाले टॉर्चर भी कर दें बना टॉर्चर भी गेल करें और परमात्मा ने पहले बता रहे हैं हमारे को कि तुम्हारे साथ ऐसा होगा जो परमात कहते हैं बाई मतलब के ब्यना कोई नहीं प्यारा स्वारत के ब्यना कोई नहीं प्यारा बुड़ा हो ए पड़े खाट में सुन वचन खारे कुट्य तावन का भी सुख को ना ये चाती फूकन हारे बाई मतलब के ब्यना कोई नहीं प्यारा बुड़े हो जाते हैं आखों से दिखाई नहीं दे और बुड़ा बुड़िया की चारपाई गेट का अग डला कर रहे पुत्रवदू कहके जाएगी के धान रखना दूद को गी को कुट्टे बिली ना खराब कर दे मैं खेत में चारा लेने जा रही हूँ अब वो बुड़्या न दिखे को नहीं कुट्टा बुड़ा सैतान होता है आँख में चुरनी करके रसोई में पाया करें एक पुत्रवदू उनकी आई देख्या कुट्टों ने दूद भी खराब कर रख्या और गी भी तो बुड़्या को कहती है कि तुम तो छाती फूको मारी तुमारा इतना सुख भी को ना तुम कुट्टों रटाजो यानि कुट्टों किसे रखवाली कर दो बुड़्डा हो वै पड़े खाट में सुने बचन खारे कुट्टे तावन का भी सुख को ना ये चाती फूकन खारे ये टॉर्चर और नाले वगागे ले तो इस तरह प्रमात्मा कहते हैं कि कोई भी विक्ति जैसे अभी आपने दिन के सत्संग सुना था गीता जिद्धा रहा है नंबर साथ के स्लोकण नंबर ड्व network 29 वे 2019. कि जो व क्टि मेरे इस घ्यान पार आश्रित होका है उन तत्वदर्सिस संतों के संप्रक्न जाका है। उस तत्वर्म से तत्वर्म से यानि परम अक्सर पूर्स से परम अक्सर परम से और शारे अज्डात्मिक घ्यान से और सभी कर्मों से जो परीचित हो जाता है तो वो केवल जरा मरन मोक्स आए जरा और मरन से मोक्स के लिए यानि इसे छुटकारे के लिए ही परियतन करते हैं तो जरा मरन इसलिए बता है कि यहां बुड़ा पास सबसे डेंडरस टाइम है इस जीव का और साथ में फिर मर्टू उस्ते गुंडी और होनी डेफिनिट तो यह ऐसा क्यों है क्योंकि हम ऐसे लोक में रहा करते थे जहां मर्टू नहीं होती थी और यह मर्टू हमें अकति गवारा नहीं है अर्या हो रही है इसलिए हमें यहां सत्षंग में आने से पता चलता है कि हम कौन हैं कहां से आए हैं इस मनुस जीवन का उदेश से क्या है यह जानकारी प्रमेश्वर ने सुन आकर के हमें दी है वो प्रमात्मा परते एक योग में आते हैं और अपनी जानकारी आप ही बताते हैं अपने द्वारा रची हुई शिरिष्टी को स्वेम ही बता सकते हैं और कोई नहीं बता सकता और यहां के भगवान यहां के स्वामी काल भगवान जिसको ब्रहम कहते हैं जिसको सर ब्रहम सर पुरुस भी कहते हैं ये 21 ब्रमान्ड का स्वामी है 21 ब्रमान्ड का मालिक है इसको एक सराप लगा हुआ है इसको एक बेमारी लगी हुई है एक लाख मानु स्रीधारी प्राणियों का नित आहार करने की उसके लिए इसने हमें यहां पर पाल रखे है पुन्यात्मा परते एक विक्ती प्रमात्मा को बैयलू बताता है और भगवान उसी का नाम होता है परमात्मा उसी को कहते हैं जो दुख ना दे केवल सुख दे उन्हात्माओं और यहां के हम जैसे पदारत देखते हैं बैते हुए जर्ने गंगा जैसी दरिया और दिन रात बन रहे हैं बहुत अच्छी परच्वी दे रखी है इसके उपर बाग बगीचे, काजू किसमस, सेव संत्रे और साथ में कितने अच्छे और बहुँचे पदारत है इन सब को देख करके ऐसे लगता है कि परमात्मा बहुती द्यालू है कितनी सुविदा हमें परदान कर रखिये और जब हम समाचार में सुनते हैं या कब आसपास के अक्षेतरों में ऐसे पता सुलता है दुर गटना हुई जिसमें एक ही परिवार के तीन सदस्या की मरत्यू होगी है कहीं पर भूकंप आ गया अक्षेतर का अक्षेतर बिनास को प्राप्त हुआ तो ऐसे हम देखें तो फिर प्रमात्मा की द्यालुता संका के घेरे मा जाती है पुनात्मा गीता जी द्याह नमबर पंद्रा के सलोक नमबर एक से चार में और गीता जी द्याह नमबर आठ के सलोक नमबर अठारा से लेकर बाइस तक एक विशेश व्यक्या की है और गीता जी द्याह नमबर पंद्रा के सलोक नमबर सोला सत्रा में इस गीता ज्यान दातासे अन्यकोई प्रमा प्रमेश्वर बताया है गीता जी द्याह नमबर आठ के सलोक नमबर तीन आठ नो इस molar अठारा से बाईस गीता जी द्याह नमबर पंद्रा के सलोक नमबर एक से चार में 16 और 17 में और भी बहुत से स्थानों पर गीता जे दैया नुम्र 18 के सलोक नुम्र 62, 66 अदैया नुम्र 18 के सलोक नुम्र 46 इन में अन्य कोई प्रमात्मा है जो परमेश्वर है गीता ग्यान दाता से और उसके विसे हम जानकारी दिये हैं तो इन सब की जानकारी देते हुए गीता जे दैया नुम्र 15 के सलोक नुम्र 16 और 17 में तीन परमात्माओं की व्यख्या की है एक सरपुरस एक अक सरपुरस और तीसरा परम अक सरपुरस पुरस कहो चे ब्रहम कहो प्रभु कहो राम कहो जो सरपुरस है यह देखिएगा क्योंकि यही पवितर सद्गरंथ हम पहले भी पढ़ा करते थे लेकिन वो अब प्रमात्मा की व्यख्यानी सच सिध होती है बाई सत्गुर बिन काहुन पाया ग्याना जो थो था वुस छड़े किसाना गुरु बिन वेद पढ़ है जो प्राणी समझे न सारर है अग्यानी ही गुरू के बिना जो वेद पढ़ते हैं वो कुछ नहीं समझ पाते हैं अग्यानी ही रहते हैं और गुरू जी के बिना सत्गुरू के बिना किसी को भी ज्यान प्राप्त नहीं हुआ वो तो ऐसे रह गए जैसे थोथे भुसको यानि जैसे धान होते हैं उन दानों को ज़ाड लेते हैं उसके पास प्राल रहे जाती है कोई उस प्राल के उपर लठ बजा रहा है लाठी मारा डंडे मारा उसने पटक पटक कमार रहा है जहड रहा है कुछ नहीं निकल रहा है वो थोथा भुस है तो ऐसे ही जो तत्वत तर्शी संत के अभाव से जो ग्यान वेदों को गीता यादी अन्य सद्गरंतों को पढ़ते हैं वो तो ऐसे हैं जैसे थोथे वुसको कूट रहे हों अर्थात यूजलेस निराधार यान बगैर किसी लाब के किसी वो उसका प्रियतन है उसके कोई लाब ने यूजलेस तो परसंग हम यहां यह कलियर करना चाहते हैं कि एक तरफ तो प्रमात्मा दयालू कहते हैं और फिर यहां दयानाम की चीज नहीं मा के पेट से नंगा आता है यह बच्चा और शरुवात कहां से हुई थी इसके अपना कोई लंबे-लंबे पत्य वरक्सों के जोड़ तोड़ कर अपना सरीर को ढखा करते थी दिरे-दिरे बुझी विक्सी तो प्रमात्मा की दया हुई तो कपड़ों की खो जोगी और भी सुविदा हैं बहुत सी अपने बना ली अ कोले गिरते हैं मट मट शर्मल आगे कटा कट की तो बाज दोड़ के जयान बचा ली तो बचा ली ना सारा फूट जाबें उसो जाए फलड आ जाती है कि तगजाओ कोई दचा मरो चाए बचा मरो रोगी मरो चाए जवान मरो कोई किसी परकार की कोई बादा नहीं तो इन बातों को देखकर फिर अब हमें डर लगन लग गया क्योंकि हमारी आँखों का जो ऑपरेशन था हो गया अग्यान डूल्पियंद कार हिट गया और हमने उस द्यालू भगवान का पता लाग गया गिता जी अज्जाय नंबर पंदर की मन भगवत गीता और इसके अनुवादक जैद्याल गोइंदका यस अधिक से अधिक यही बिकरी है और इसी का नित्ट पाठ किया दाता था नित्ट स्वद्धाय के लिए इसी का प्रियोग होता रहा ज़ादातर गीता प्रेक्स्कुर्प उसे प्रकासित है गीता जी अध्याय नंबर 15 का स्लोक नंबर 16 सत्रा में तीन परमात्मा अलग अलग दिखाए है वरनित किये देखिएगा अध्याय नंबर 15 और श्लोक नंबर 16 इसकी संस्कर्च भी हम देखेंगे क्योंकि यह नागनी लिपी है कोई दिकत नहीं दिवव इमव पुर्षव लोके सरे शर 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 चे अक्षर एव चे सरे सरवानी भूतानी कटुषते अक्षर उच्चते इसकार्च यह बना है कि इमव माने इस लोके माने लोक में दिवव माने दो पुर्षव माने परमात्मा परभू स्वामी हैं दो भगवान हैं एक सर एक अक्षर इसको इस दोनों को हम यहां भी लगा सकते हैं सरपुर्ष और अक्षर पुर्ष इस संसार में इस संसार में दो भगवान हैं सरपुर्ष और अक्षर पुर्ष यह दो परमात्मा हैं और इसी परकार इन के लोक में सर्वाने नासवान, सर्वानी, भूतानी, सभी प्राणियों के सथूर सरी तो नासवान है और जीव आत्मा अक्सर्वाने अविनासी कही गई है। सर्वाने तो नासवान, अक्सर्वाने अविनासी, सर्वाने नासवान, अक्सर्वाने जो नासवान नाहु अविनासी कहा गई है। बीदिनी बरth यहिंहों ने अनुवाद किया है। इस संसार मैं नासवाण और अविनासी भी ये दो प्रकार के पुरूस admired प्रभू है। पुरुष हैं पर्bु है और सम्पूर्ण प्राणियों के सरीर तो नासवान है जीवादमा अबिनासी कहा जाता है अब यहां किया कमाल सत्तर में में उत्म पुरुष हैं तु अन्यैं पुरुष मानें पर्भु परमेश्वर। उत्तम पुर्श श्रेष्ट परभू पुर्शोतम तो अन्य उपरवरनित इस शरपुर्श और अक्सरपुर्श से इन दोनों से कोई और है उतम पुर्ष तु अन्य Pरमातमा एति उधारते ये दासिस परमातमा सबद को define करना चाहता उसके लिए इतना कुछ आपके सम्घ स्थ प्रस्टूत करना पड़ेगा इतना लंबा चोड़ा उधान बना पड़ेगा उतम पुर्ष तु अन्य पुर्ष भी लिखा है और परमात्मा भी लिखा है उतम पुर्ष तु अन्य है उपर वाड़ों से दोनों भगवानों से कोई और है जिसे परमात्मा उधारतमा ने कहा जाता है जिसको परमात्मा कहा जाता है ये लोकतर्यम जो तीनों लोकों में आविस्य मान प्रवेश करके विभर्ती सब का धारण पोर्षन करता है वो अवे इस्वरे ये अवे सब्द है ये अविनासी वो अविनासी परमात्मा है इस्वरे उत्म पुर्षय तो अन्य ही है यानि सही भगवान सिरिष्ट परमात्मा तो उपर वरनी दोनों से कोई और है जो तिनों लोकों में परवेश करके सब का धारन पोजिशन करता है और उसको अविनासी परमेश्वर परमात्मा इस परकार कहा गया है अब ये दास बताओगा अब उत्तम पुरस तो अन्य ही है यहां पुरस और परमात्मा दो सब्दों का प्रियोग या अक्सरों का प्रियोग वार अब उपर सोल में सलोक में पंदर में जाएके सोल में सलोक में अक्सर पुरस भी कहा है अक्सर पुरस कारत होता है अविनासी परभू और सरपुरुष का अर्शिदाही नासवान परमात्मा पहले तो ये डिफाइन करना पड़ेगा कि ये अक्सर क्यों कहा और फिर नासवान कहा अक्सरपुरुष को पुन्यात्मा ये सरपुरुष जो है शरपुरुष ये 21 ब्रमान्ड का स्वामी है इसको ब्रहम कहते है और इसका ओम नाम है ओम मंत्रे गीता जाय नमबर 17 के सलोक नमबर 23 में लिखा है ओम तत सत इती निर्देसे है ब्रहमने तिर्विद समरता है ब्रहमने माने उस अक्सर पुर्सका जो इन दोनों से अलग है उस परमात्मा के पाने का ओम तत सत्य तीन मंत्र का जाब है उसमें ओम जाब सर ब्रहम का और तत ये सांकेती का ये अक्सर ब्रहम का अक्सर पुर्सका और सत ये भी सांकेती के दास बताएगा ये परम अक्सर पुर्सका परमक्सर ब्रहम का यानि पूर्ण ब्रहम के यह इनका अलग-अलग मंतर है यह 21 ब्रमार्ण का स्वामी है सरपुर्ष यानि ब्रहम जिसको जोती निरदन काल भी कहते हैं जिसने स्री करसंद प्रवेश करके गीता जी का ग्यान दिया सिरीमत भगुत गीता का ग्यान दिया और ये तो सिधाई सरपुरस है ये तो नासवान है और अक्सरपुरस अक्सर का अर्थ ही अविनासी होता है लेकिन अक्सरपुरस भी नासवान है ये अविनासी नहीं है अब इसको डिफाइन करना है अवि नाश्वान भी कहा जैसे इविन की एज देखनी पड़ेगी ब्रहम के तीन पूत्र हैं इस काल के जोती निर्दन के श्री बर्माजी, श्री विश्णुजी, श्री शिवजी रजगुन बर्माजी, सत्गुन विश्णुजी, तमगुण शिवजी बिर्माजी की आयू सो वरस की है वो वरस कैसे बनते हैं एक सत्रयूग सत्यूग त्रेता दुआ पर कल्यूग इन चैरों का मिलाकर के 43,20,000 वरस का समय होता है इसको चत्रयूगी कहते है चत्रयूग कहते है और ऐसे ऐसे एक हजार आठ चत्रयूग का बिर्माजी का दिन इतनी हिरात्री इसको लंब संप एक हजार योग का दिन इतनी हिरात्री मान कर चलते हैं और तीस दिन रात का महिना बारा महिने का एक वरस और सो वरस की बिर्माजी के आयू सो व्रस की बिर्माजी के लिए इस साथ गुना सत्गुन विश्णुजी की साथ सो व्रस इस परकार बने हुए व्रसों की और इस साथ गुना उननचा सो व्रस सिरी संकर वगवान सत्तमगुन की और सत्त्र हजार बार जब तमगुन तमगुन ये संकर की मर्क्यू हो जाएगी तब एक युग होगा किसका उस अक्सर पुरुष का एक युग और एक हजार युग का दिन इसम चतुर युग नहीं है इसकी काउंटिंग में बिर्माजी की आईयू में चतुर यूग है और अक्सर पुरस की आईयू की कैलकुलेसिन में चतुर यूग नहीं है, अनली यूग है एक हजार यूग ऐसे बने हुए है एक हजार यूग का दिन इतनी ही रात्री है अक्सर पुरस की है और तीस दिन रात का महिना और बारा महिने का एक वर्ष ऐसे बने हुए सो वर्ष की आईयू है अक्सर पुरुस्की यानि फिर भी मर्टू है अपने अत्माओं अभी पवितर स्री बद भगवत गीता है आठ में जाय के तेरे में स्लोक में गीता ग्यान दाता अपने मंतर का के अपनी बगती और मंतर के विशे विशे शुलूप से बताता है कि ओम इति एकक्सरभ बिरम वहरन माम अनुसम्रन ये प्रियाती तज्ञदेहं सहियाती परम गती में एक ओम अक्सर हैमजबरम का माम बिरम का उच्छार्ण करके सिमन करता हुआ जो प्राणी सरी त्या कर जाता हूँ ओम नाम के जाप से जो प्रमगती होती है जो अपलबदी होती है उसको प्राप्त करता है अब यहाँ एक साथ क्योंकि आप जी परमात्मा की तरफ में बहुत गूम रहे हो आप जी ने बहुत से संत भी मिले हैं आपने बहुत से संतों का लिटरेसर भी पड़ा है आपको ये विशेश बताने क्यों सकता नहीं बगवान बजलो काम आओगा आपको ये परमानित करना आथि आऊ से कि कि परमात्मा कौन है कैसा है कैसे मिलेगा उसका डिफाइन करना आपके सामनेरा आती है उसका कर वीदप पूरूफ भक्तित आपका पहर कर लिए जब ये पता लगे का शना है करके सथ संगु funding सबैजिए। तो अब ये डिफाइंड करना चाहते हैं कि हमारे सद्गर्णत हमें क्या अनमोल खजाना दे रहे थी और ये ग्यानी अनाडी संतोर इस युबरामनों न गुरूवों न नकलियों न हमारे कुल टाप हाट पड़ा रहा रहा था क्या खैवे नहीं बता रहा खैवगती का एबी सी भी नहीं बता रही और वही सद्गर्णत दिन को अनुसरो धारिये मानती था तो कितना निर्मल ग्यान दे रहे गीता जगिपा न नमबर आठ स्लोक नमबर एक मार्जुन ने पूचा सुबह भी बता था कि विता अक्सर बर्म कोण़ है अख़रप्रस एक परम अक्सर बर्म यानि अक्सर बठर्स से भी स्रेष्ट और परम है और गीता जिन दैनामर पांच और साथ में तो अपनी सती थी बताता है मेरी बग्ति कर मुझे पराप्त होगा और आठ नो दस में फर्म अकसर ब्रहम के बी से बताता है उसकी भक्ति जो करता है उस्थत्ध और दिसी संद से वो तीन नाम के जाप से ब्रहम लोग प्राप्ती होती ही ब्रहम का जाप है और ब्रहम लोग में चला जाता है जिसको महा सुरग भी बोला जाता है और वहां जाने के बाद भी फिर प्राणी को वापस जनम मर्त्यू में आना पड़ता है गीता जी ग्यान दाता ये ब्रहम स्विम कह रहा गी ताजी दैय नम्बर 4 के स्लोक नम्बर 5 और 9 में अर्दुन तेरे और मेरे बहुत से जनम हो चुके हैं तू नहीं जानता मैं जानता हूँ और मेरे जनम और करम अलोकी खें आठ में जाय के सतर में सलोक में जो अन्वादी नन्वाद करता हो ने किया है ये बिलकुल गलत करकिया है उसको अब सबस्ट करना चाहते हैं तो उसमें बता है कि जो उस परमातमा की भगजी करता फिर उसकी दोबारा दनम नहीं होता और अक्सर पुर्च की यहां आई यू कलकुल इसन बता रखी है आठ में जाय के सतर में सलोक में आपको लिखाते है ये देखिएगा अज़ाय नमबर आठ सलोक नमबर सूला में कहा है कि ये अर्जुन बरहम लोग परियंत सब लोग पुन्रा वरती में हैं यानि बरहम लोग तक भी सभी का जनम और मर्टू होता है ये इनों ने इसका विशलेशन नीचे किया है पुन्रा वरती का क्यारत होता है अर्थात जिन को प्राप्त होकर पीछे संसार में आना पड़े ऐसे और पंदर में अज़ाय के चौथे स्लोक में कहा है कि तत्व दर्सी संत के मिलने के पस्चाथ उस परमपग परमेश्वर की खोज करनी चाहिए यह देखिएगा जह नमबर पंदरा और स्लोक नमबर चाहिए उसके पस्चाथ उस परमपग रूप परमेश्वर को भली बातिक होजना चाहिए जिसमें गए हुए पुरुष फिर लोटकर संसार में नहीं आते और जिस परमेश्वर से इस पुरातन संसार वर्ष की प्रवर्थी विस्तार को प्राप्ट हुए था जिस परमेश्वर ने सर्वय वर्वंडों की संसार वर्ष की रचना की है उसी आदी पुरुष नाराण की मैं सरन हूँ यानि कोई ओर है गीता ग्यान दाता से इस परकार दर निस्टे करके उस परमेश्वर का मनन और निदिधासन करना चीए परपा देवान ने पूजा करनी चीए उसकी साधना करनी चीए जहां जाकर फिर लोटकर संसार मनी आती और गीता ग्यान दाता गयता तेरे मेरे बहुत जनम हो लिए और आगे भी होते रहें ब्रम लोग परियंत ये सभी पुन्रा वर्ती में हैं इन्होंने आगे अनुआद गल्थ किया है कि मुझे पराप्त होकर पुन्र दिनम नहीं होता नहीं निता गीता जे दाया नमर चार के स्लोक नमर पांस और नो का ये सारा आस्या खत्म हो जाता है यहां इस कारत बनता है कि जो ये नहीं जानते कि मुझे पराप्त होकर भी जनम मर्तु होती है कि ब्रहम लोक में गए हुए प्राणी भी वापस जनम मर्दूम आते हैं इससे दुआ कि ओम नाम और ब्रहम की साथ ना करने वाले अभी पूर्ण मोक्स प्राप्त नहीं होता यहां कंसेप्ट के लिए करना चाहता है यह दास कि इन्होंने अनुवाद गल्द किये आठमे दाय के सतर्मे सलोक में उस अक्सर पुरस की आयू बता रखिए यह देखिएगा आठमे दाय का सतर्मा सलोक यह आठमे दाय का और यह सतर्मा सलोक यह सोल मा आपने देख्या कि आ ब्रह्म भुनात यानि हे अर्जुन ब्रह्म लोग परियंत सब लोग पुन्रा वर्ति में वहां गए विप्राणी फिर जन्म वर्तियों में आते हैं सत्तर माह इसमें देखना सैसर यूग परियंतम सैसर यूग है यहां सैसर चतुर यूग नहीं है यह जहान करना है, क्योंकि यह मूल सुन्सकर्ट को हम अनुवाद करेंगे, इन्हों गल्द किया हुआ, इसमें सैंसर चतुर योग नहीं है, सैंसर योग परियंतम, एह माने दिन, और यत ब्रह्मने माने इस अक्सर पुरुष का ब्रह्मने कारत होता है, क्योंकि यहां आई- ब्रह्मने बड़ा, उससे बड़ा, विदू, जान, रात्रिम, रात्री भी, योग सैंसर आंतम, इसमें चतुर योग नहीं है, ते अहो रात्री विदू जना, इन्होंने ब्रह्मने कार से दिया, ब्रह्मा नहीं, यह परवर्म लखना चीए, परवर्म, यानि उस ब्रह्म से नेक्ष्ट परफू, या अक्सर पुरुष का जो एक दिन है, उसको, इन्होंने नुवाद गल्त किया है, एक हजार चतुर योग, चतुर योगी तक की अवधी वाला, यहां पर सैंसर योग परियंतम, नोट चत योग नहीं है, तो यहां गल्ती कर दी इन्होंने, इन्होंने बर्मा बना जिया, बर्मन का, परवर्म को, अब जिसने ग्यानी नहीं है, तो ऐसे गुड़गोबर कर देता है, सद्गर्थों को अभी जो आश्या बदल देता है, उसका अपने नालाइक वुदी के कारण, ब अक्सर पुरुस का जो एक दिन है, वो एक हजार युग, एक हजार युग का है, नोट चत्र युगी, चत्र युग नहीं है, और इतनी ही रात्री जानो, और जो पुरुसिश को तत्वा से जानते हैं, वो योगी जन, काल के तत्वा को जानने वाले, यानि वो तत्वा दर अबर चार के सलोक नमर पांस और नौ में कहा है रदुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके तू नहीं जानता मैं जानता हूँ मेरे जनम और करम अलोकिक हैं कैसे झैसे भी आपको बता था कि एक बिर्माजी की आईू कैसे बनी थी एक हजार चत्तर युग का दिन उतनी हिरात ली तीश दिन रात का मैंना और बारह मैंने का एक वर्स सो वर्स की आईू उससे साथ गुना विश्णू जिसे साथ गुना संक संकर जी की संकर जी की मर्त्यू होगी इतने समय के उप्राण ऐसे ऐसे सत्र हजार बार जब संकर जी की मर्त्यू हो लेगी तब एक काल की मर्त्यू होगी इस ब्रह्म की मर्त्यू होगी जो गीता ग्यान दे रहा है इसके बाद क्या होता है एक ब्रमांड का विनास हो जाएगा ये सभी प्राणी और ये काल और दुर्गा सभी मर्त्यू को प्राप्त हो के उस प्रमेश्वर की करपा से ये सभी प्राणी दूसरे लोक में चले जाएंगे ब्रमांड में वहां जाते ही प्रमात्मा का वर है इन दोनों को दुर्गा और इसकाल को इनकी एक दम वहां जाते ही युवा सरीर बन जाएंगे और ये दोनों युवा होंगे फिर उसके बाद ये नए सिरे से अपनी सिरिष्टी बिरमा विश्वनुमेश की उत्पति आदी फिर ये करेंगे कुछ गुद्दुर्गा वचन से कर देती है कुछ ऐसे सिरिष्टी करम से करते है तो वो जो ये काल मरेगा एक बिरमांड का विनास होगा वो एक युग होगा किसका इस अकसर पुरुस का इसलिए यहां चतर युग नहीं लिखा है हाठ में जाए कि सतर में स्लोक में स्रीमत भगुत गीता जी में अउनली युग कहा है एक हजार युग का दिन और उतनी ही रातरी होगी ऐसे बना हुआ युग एक काल की मर्तू एक युग होगा और ऐसे एक हजार युग का दिन इतनी रातरी तीस दिन रात का महिना बारा महिने का एक वर्स और ऐसे सो वर्स की आई यू होगी किसकी अक्सर पुरुस की इस परकार इसको भी अविनासी कहा लेकिन ये भी वास्तों अविनासी नहीं है जैसे एक कप है चिन्नी का बने होगा इस सफेद मी टीसी का ये तो अंडरस्टूड है ये तो समझो सरपुरुस है इसका ऐसे मेटरियल का शरीर इसके प्राणियों का इसका ये तो अंडरस्टूड है परस फरस पर गिरा और टुकडे टुकडे करेक ज़रूर होगा और दूसरा एक सटील का कप हो चाय पीन का यानि शटील दातू से बनी हुई कोई वस्तू हो तो वो उस मिट्टी की धातू से बने हुए कप के तुलना में गणा अविनासी है बहुत लंबे सुम्यों में हो तोगा खराब उसको जंग लगेगा लेकिन वो पीरियर बहुत लंबा होगा इस परकार उस दातू की तुलना में मिट्टी वाली दातू की तुलना में शटील दातू अविनासी कही गई है लेकिन है इसका विनास जैसे सोना ये ऐसे जंग से विनास को पराप्त नहीं होता तो इसको अविनासी हम कहें तो ऐसे ही अब इस अक्सर पुरुष को अभिनास्थी कहा कि इसकी इतनी लंबी आयू है लेकिन मरेगा, मर्च तु इसकी भी होगी, लेकिन सर पुरुष की तुलना में इसको अक्सर पुरुषी कहा, आगे फिर इसका निरनाय ग्यान दिया है, गीता जिद्धाय नंबर 15 के स सलोक नंबर 17 में सफष्ट कहा है कि उतम पुरुषे तु अन्य है, उतम पुरुष्ट कोई और ही है, सरेष्ट प्रभु तो कोई इन दोनों से कोई अन्य है, और परमात्मा इतिवदारते, जो परमात्मा कहा जाता है, अब यहां परमात्मा की डैफिनेसन आपको बताने ज जा रहे हैं, कि परमात्मा उसे कहते हैं, जो केवल सुख दे, दुख ना दे, तो यहां गेता जी दहर नंबर 17 में कहा है, कि वो परमात्मा कहा जाता है, वो तीसरे नंबर का, और यह लोग तर्म आविस से भी भरती अवेश्वर है, वो वास्तव में अविनासी करके सबका धारण पोशन करता है, अब पहले यह परसंग कलियर करते हैं, कि परमात्मा इती उधारते हैं, जैसे अभी आपको बताया था कि इस परच्वी के अपर हम सुख धाये देखते हैं, तो एद्वितिये लगती हैं, जमीन के अंदर कितना मीठा जल, गर्मियों में फल दार वरक्स काजू किसम सेव संत्रे, और ऐसे पदारत लाड़ो जले बीवर फी बालू शाइके में बना आगे खायले, और फिर देखते हैं कि कि पडोसे में देखा कि वहां हाहा कार मच गया, क्या होगा, एक लोता पूचर था मर्तू को पराप्त हुआ, फिर समाचार जहें दी थी, उनका उयूज क्या हुआ, हमें फिर वो देलो कहां रहा प्रभू, प्रमेश्वर कबीर जी ने आकर बताया, रिग्वेद मंडल नमर नो, सुक्त नमर 82, यानि 82 के मंतर नमर एक से लेकर तीन तक, रिग्वेद मंडल नमर नो, सुक्त नमर 86 के मंतर 26, 27, इन में सपष्ट किया है कि वो परमात्मा, कवीर देव, सतलोक से, अपने अमर धान से, सनातन परम धान से, गती करकर आता है, वहां से चलकर आता है, और वो अपने स्रिष्ट आत्माओं को मिलता है, उनको ग्यान देता है, तो उन स्रिष्ट आत्माओं में से, एक आधनिय धरमदास साहिब जी थे, धरमदास जी को परमात्मा ने बताया के, धरमदास, तुम यहां जो अपनी संतान संपत्ती और दोस्विध हैं, आप मान रहे हमारी है, नहीं, काया तेरी है नहीं, ये माया कहां से हो, चर्ण कमल मैदान रखो, इन दोनों को खो, जब काया तेरी नहीं है, ये सरीर तेरा नहीं है, विन विनास होगा ति अब माया तेरी कैसे होगी, तब दरमदास जीन पूछा है, परमात्मा ये है, क्या फिर ये सांग है, तब प्रमातुमा ने कहा दर्मदास ये ऐसी रस्ता है ये कसाई है ये काल यहां का दो भगवान है जिसको ब्रहम कहते हैं सर्पुरुष जिसको कहते हैं सर्पुरुष सर्पुरुष ब्रहम भी इसी को कहते है जोती निरद्ध निसी का नाम है गीता जी देह नंबर 11 के सलोक नंबर 32 में सुन कहता है कि मैं काल हूँ और जुन और सब को खाने के लिए अब परवर्ट वाओं श्री किर्शन काल नहीं थे ना पहले कभी काल कहा गीता जी ग्यान से अलग ना बाद में कभी अपने आपको काल कहा वो काल बोल ला था बूत की तरह पुस्म प्रवेश करके प्रेथ मत मैं काल हूँ और ये देख मरा ये रूप है एक जार बुजा जार पर जार फंड देखा जाड़ा पाट दिया इसे यो दागा बगवान तो बगवान के दरसन के लिए हम जाते हैं अरी साब अगवान होता है इस दाथ साथ तो ये रूप है जिसाब अर्दुन न दिखाया कि मरा यू असली रूप है तो बगवान के दरसन इसलिए करने जाते हैं देखते हैं आत्मा परसन हो सीतल सभाव हो बोलने के भी नमरता हो प्यार मेले दुख ना हो सुख ही सुख हो इसलिए बगवान को डून तरी से बुड़े ने देखते कल जा पाई जा पता उसने के गड़ना है इसलिए बगवान ने तो वो कहें ये है मेरा असली रूप और मैं काल हूँ अर हम इसकी पूजा किया करते थे और इसकी पूजा करने वालों को महरशी कहा करते थे बुड़े विद्वान है तो प्रमातमान बताई हूँ काल है वाई ये पहला तो असरूमत इसाजिक है जान बगवान पड़या है और जब इसका असली चेरा सामने आता है इसके करतूद देखा तो ये तो काल है जैसे कसाई वक्रे पालता है उनके लिए सब सुईधाएं करता है चरागा बनाता है और उसके चारों तरफ इंसक पस्वों सिक रख्षा के लिए उनके लिए एक डिफेंस त्यार करता है उपर च्छाया बनाता है शैड बनाता है उनके लिए पानी का ताला बनाता है उनको पानी पिला के लियाता है चराता है उनके उपर का हाथ उत फेर है उनने लाड़ तो वो देखता है तो कसाई आता है पसों के अंदर अपने और वो देखता है से हाथ ला करके यो तो उन्यों देख यह कहिक लोगा हो गया कितना मास बढrąyards इसमें और वो बोढ़ी आतमा न्यों सम्दें बकरे और बकरिया कि हमारा कितना द्यालो स्वामी है हमारी कितनी केर टेक करता है कितनी सुविधा का ध्यान रखता है ये हमारा प्यारा है उद को प्यारा समझकर उसको चाटते हैं उसके उपर पैर फैलाते हैं सीनी से लगाना चाहते हैं और वो इन्हों देखे कितने की लोगा हो गया, कितने गाविक केगा, उदर ते स्वीधा देता है जब तो वो अच्छा लगए, और फिर जब आजा दो चार बकरों की डिमांड, वो नहीं देखता किसका बिट्टा दा अगर, किसकी माज आगी, किसकी बुवा कटेगी, वो त किया है, क्योंकि ये पुरान जो है, शिरी विष्णु पुरान जो शरू होती है, इस में इस ये काल भी विष्णु रूप धान कर लेता है, विर्मा का भी रूप धान कर लेता है, शिर्जी का भी रूप धान कर लेता है, और सादक जन्द साधना करते हैं, ओम नाम के यही है यह बगवान ओम नाम के जाफ से जो धमे दिखाई देता है ऐसे यह नभी तक सारी बात बिगाड़ रही थी तो अब यह क्या कहते हैं ज़र विश्णु पराण स्टार्ट होती है यह उस काल के बारें जानकारी दे रहा है यह सबस्ट करता देखिएगा शिरी विश्णु पराण गीता प्रैस गोरुपुर्शे प्रकासित है इसके अनुवादक है शिरी मुनी लाल गुप्त और गीता प्रैस गोरुपुर्शे प्रकासित है अध्धाय नंबर दो के यह प्रिश्ट नंबर चारप है शिरी विश्णु पराण अध्धाय नंबर दो यहां देखिएगा इसके मंतर नंबर पंद्राम स्लोक नंबर पंद्राम हे द्विज परव्रम का पर्थम रूप पुरुशे एव्यक्त और व्यक्त इसके अन्य रूप है तथा काल उसका पर्म रूप है अब ये विद अन्वाद करता और ये इसके वक्तावी अन्भिज थे अग्यानी थे इन्होंने कोशिस की है डिफाइन कुछ करने की पर नहीं कर पाए यहां हेद विज ये परवर्म के है इस काल में विश्णूने ये विश्णून रूप पंतर संदित यहां देखिएगा यही अध्याय नंबर दो ही चल रहा है और इसका मंतर नंबर 27 में हेव मैत्रे परले काल में परधान परकरती के सामय औस्तान सतीत हो जाने और पुरस के इस काल के परकरती से पर्थक सतीत हो जाने पर विश्णू भगवान का काल रूप परवर्त होता है विश्णू भगवान का काल रूप परवर्त होता है अब दुर्गा के साथ रहता है तब तो ये विशनु रूप, बिर्मा रूप या सिव रूप धान करता है और दुर्गा को पारवती, बिर्मा के साथ स्यावती रूप में, विशनु के साथ लक्समी रूप में, संकर के साथ पारवती रूप में रखता है तब तो ये इन रूपम रहता है विशनु रूप लक्समी के साथ विशनु रूप रहता है और जब दुर्गा को छोड़ देता है तो ये अपने किस्म ब्रमाड मज़ा करके अपने वास्तवी काल रूप में विराजमान हो जाता है तो यहां लिखा है कि मेत्रिय परलयक आलमा परद्धान यानि परकर्ति के सम्य-व्ष्थाम शतीत हो जाने पर और पुरुष के इस काल के दुरुगा से पर्थक शतीत हो जाने पर यह किसम फिर मंड में चला जाता एक बगवान विश्णु का काल रूप परवर्त होता है और यहां इसी के बारे हम जिक्र है कि हे द्विच परब्रह्म यानि इस काल का विश्णु कहो चे काल, महा विश्णु कहो चे काल कहो, ब्रह्म है यह परब्रह्म गलत रिखाए दो, हे द्विच उस परब्रह्म का पर्थम रूप पुर्ष है, बगवान जैसा है, प्रमात्मा कब उसके अन्य रूफ है। शाकार और निराकार जो ना दिखता है। किसी रूफ महा जाता है। और प्रंतु तथ़ा काल उसका परम रूफ है। अथम पृत penthouse का गवान जैसा है। यह यानि फर्ष्ट इंप्रेciasन तो इसका ऐसा दिख़्ए है। परस्ट इंप्रेसिल तक देखा वह बगवान ना बड़ी सुईदादे रहा हैं बड़े देखो जरने बह रहे हैं कि तब भाग बगी चे खड़े हैं और बड़ी सुंदर हवा चल रही है नीचे जल है पानी मिठा तो इन्यों देखा तो यू बगवान ना पड़ा है परमात हैं खटम होगे जो देखा तैयू इसका असली रूप तैयू है यह काल है तो यहां बता है कि जैसे कसाई बकरे पालते हैं पालता है उन बकरों को वो सुईदा देता तो लगए है यह तो बड़ा अच्छा आदमी है लेकिन उनकी इतनी बुदी काम नहीं करती है कि स्याम न तो यहां गीता जी अध्याय नंबर पंद्रा के स्लोक नंबर 17 में पुन्यातमाओं यह अध्यात्मी गरंथ है यह को बालकों के लिखे वेया सांगी और बद्धनी और इन फिल्मी कलाकारां के बनाएवे गाने नहीं है यह यह बहुत ही अच्छा विधान पर्भू का दिय कि इसलेशन होता है बहुत मैतो गूड्रे से उत्म पुर्सयतु अन्य पर्मात्माइ इत्यू धारते वास्तविक भग्वान शरेष्ट प्रभूतो ऊपर वाले सर्पुरुष और अक्षरपुरुष से कोई और ही है जिसको पर्मात्मा कहते हैं पर्माने स्रेष्ट आत्मा माने आत्मा अच्छी आत्मा कहते हैं जो उत्तिष्ट आत्मा है वास्तावं जिसको प्रमात्मा कह सकते हैं अब करन तो प्रमात्मा हम इस न भी कह हैं लेकिन इसको प्रमात्मा कह जरूर है पर गुण तक वो ना प्रमात्मा ले प्रमात्मा ले श्रेष्ट आत्मा नेक आत्मा शीटी तक भी ना मार रहें केवल सुख दे और दुख ना दे उसको परमात्मा कहते हैं तो वो सत्लोग में सत्थपुर्श है वो परमक्सर ब्रम है वो कवीर देव है और जो तीनों लोकों में प्रवेश करकर सब का दहन पोचन करता है वो है वो अविनासी प्रमात्मा है अपने अत्मा इस से एक और बात समझ माओगी अपने गिता जी अज्याय नमर पंद्रा के सलोक नमर एक से लेकर चार में क्या व्यक्या की है कि उपर को जड़ वाला और नीचे को तीनों गुन रुपी साखा वाला ये उल्टा लटका हुआ संसा रुपी वर्क्स जानो और इसकी तीनों गुन रुप साखा रजबुन बर्मा सत्गुन विश्नुत अबुन शिजी और जो संत इस संसा रुपी वर्क्स के सभी अवेवों को सभी पार्ट्स ओव दा टेरी के जड कोन गवान है तना किसे कहते है और डार किसे कहते है और साखा किसे कहते है और पत्तिय क्या है वे वेढ़ की परिये को जानने वाला है वो तत्व दृसिसन्थ है गीता जी अज़ह नमर चैयर के स्लोक नमर 32 में ये बता है कि कोई तो उपर को पैर करके नीचे को से करके साथ ना करता है कोई अन्न देवताओं की पूजा करता है कोई वर्त रखता है कोई सवध्धा ही करता है कोई केवल अहिंस्यवादी ही है यानि अपनी अपनी साधनाएं वो ऐसे कर रहे हैं और प्रतेक साधक अपनी साधना को पाप नासक जानता है यानि जो भी कोई करिया कर रहा है वो ने सोचा अबडिया है, मुझे सुख देगी अगर उसको ये पता हो, ये सुख नहीं दे ये पाप ना सक नहीं है, अच्छी नहीं है तो तुरंग ट्याग जे वो तो वो अपने अपने साधनाओं को वो अपने अच्छी मान कर कर रहे हैं लेकिन इस परकार की विश्त्रित जानकारी चोथे जय के बत्तिसमे स्लोक में गीता जिमका है कि इस तरह की विश्त्रित जानकारी उस सचीदानंद घनब्रम की वाणी में सचीदानंद घनब्रम की वाणी में विश्तार से कही गई है सचीदानंद घनब्रम मुखे सब लिख़् है ब्रम्ने मुखे कार्थ होता है उस सचीदानंद घनब्रम के मुखारवींद से उसके अपने मुख से बोली गई वानी में वो विश्तार से कही गई है और उस ग्यान को वो तत्व ग्यान है गिताजे 10 नमबर 4 के सलोक नमबर 34 में कहा कि उस सचीदानंद घनबरम की वाणी में जो तत्व ग्यान दिया है उस तत्व ग्यान को तु तत्व दर्शी संतों के पार जाकर समझ और उनको डंडवत परनाम करने से कपट छोड़कर नमरता पुर्वक परसन करने से वो तत्व दर्शी संतों तुझे उस परमात्म तत्व के बारे में जानकारी देंगे फिर जैसे वो बतावें ऐसे कर और वो तत्वदर्शी संथ होगा कैसा पंदर में जायके पर्थम सलोक माँ उसका जानकारी जादी पैसान बता दी कि जो उटे लटके संसार रुपी वरक्स को सब आवें के साथ-साथ भिन-भिन बतावगा वो तत्वदर्शी संथ है पुनात्माओ ये एक ऐसा विद्धाले है एक ऐसी यूनिवर्स्टी है जिसके पढ़ेवे बच्चे मोक्ष प्राप्त करेंगे सत लोग चले जाएंगे इसलिए ये दास एक टीचर बनाया पुनात्माने और टीचर का प्रत्थम करतेव होता है कि सटूडेंट्स को विद्धार्चियों को सलेबस यही जानकारी दे मनमुखी बहार की कोई कथा ना सुनावे अभी तक हमारे को सलेबस का नाम ले करके आउट ओस लेबस स्टड़ी कराई गई है इसलिए आज तक हम ये नहीं जान पाए कि बिरमा विश्णों महिस की सथीथी क्या है ये जनमते हैं इनको हम अजरों अमर कहा करते हैं इनका इतियास इनकी जीवनी बताती है कि तो नासवान है इनके माता पिता भी हैं हमें बता गया था इनके कोई माता पिता नहीं है तो इसे सद है कि हमारे इतनी भी पुरुज थे इन अनाड़ी अग्यानी गुरुओं ने सारे उनका जीवन वर्थ करा दिया सारे बूत बना जिये फिर उनके सराद काड़न ला दिये इसको गंगा में ले जाओ और फिर वर्सी करो महिना करो चमाई करो और फिर सराद सरू कर जो इनका दंदा बना रहा था पहले बूत बन वाए और फिर सराद कर दो आए हमने अपने सदेबस पर ही विष्वास करना गीता जी दह नवर 16 के शलोक नमर तीई से में काया कि सास्तर विदी को टाक का जो मनमानी पूजाएं करते हैं साधनाएं करते हैं मनमाना आचन करते हैं उनको ना तकोई सुख ना गती हो ना उनकी कोई सिध्ध हो ए अर्थाच यूजलिस इसलिए 24 में स्लोक में कहा सोड में जाए कि अरदुन इस से तेरे लिए करते वर्य करतों के वस्था में कौन से साध ना करनी चाहिए कौन सी ना करनी चाहिए सद्गरंत ही परमान है अन्य किसी की दंत कता पे विश्वास मत कर ले तो दास चाता है कि आप जी को इन सद्गरंतों से प्रिचित करा दूँ फिर आप ही अपने द्मित्रों को रिष्टेदारों को बहनों को भाईयों को और आप भी इस दास की तरह फिर टू दी पॉइंट समझाने लग जाओगे दास का काम अलका हो जागा और आगया गया तो स्रीट वीवरे दोताजा रहें अब तो दासना ठाट गंटे ठारा ठारा गंटे बोल का देखा ठारा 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 गंटे दनमा तिन तिन बार सफ्चंग क्या करता था तो अब मुझे सहोग मिल गया अबुदीवान वर्ग इसमें आने लगे हैं सब इपने लखे होगे भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संत्रामपलजी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नजदी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541